आज हमारे साथ वो नेता हैं जिनकी चर्चा पूरे महाराष्ट्र में है, लेकिन वो खुद तो चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, राज ठाकरे। आपका स्वागत है BBC Hindi में। आप पूरे महाराष्ट्र में रैलीज कर रहे हैं और कॉरपोरेट स्टाइल प्रेजेंटेशन कर रहे हैं जिसकी चर्चा देश में हो रही है। आप नरेंद्र मोदी के भाषण दिखाते हैं, ग्राफिक्स दिखाते हैं, सभी चीज़ें दिखाते हैं, लेकिन फिर सवाल ये पैदा होता है कि आप चुनाव क्यों नहीं लड़ रहे हैं?
देखिए, मैंने दो तीन साल पहले मेरी एक रैली में मैंने कहा था कि मैं लोकसभा चुनाव नहीं लड़ूंगा। अभी मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, इसका मतलब ये नहीं कि मैं कैंपेन नहीं करूंगा। जो मुझे लगता है, और मुझे लगता है कि मुझे ये अपने पूरे देशवासियों को बताना चाहिए कि इन दो लोगों ने, अमित शाह और ये नरेंद्र मोदी, इन लोगों ने इस देश की क्या हालत करके रखी है, और ये सामने रखने के लिए मैंने सोचा कि मैं कैंपेन करूंगा इनके खिलाफ, तो जो मैं कर रहा हूं मैं।
तो फिर भाजपा आप पे आरोप लगा रही है कि आपने उनकी सुपारी ली है, कांग्रेस की सुपारी ली है और एक कर रही है,
देख, दे, देखिए, 2014 के पहले जब मैं कांग्रेस के खिलाफ बात करता था तब क्या भाजपा ने सुपारी दी थी?
पर तब आपके उम्मीदवार भी थे।
नहीं नहीं, मैं लोकसभा की बात नहीं कर रहा हूं, उसकी पहले की बात कर रहा हूं मैं। 2012, 2013, 2011 जब उनके खिलाफ मैं जब रैलीज ले रहा था कांग्रेस के खिलाफ, तब इनको अच्छा लग रहा था। अब इनका जब टाइम आया, इनका जब मैंने पोल खोल करना शुरू कर दिया सारी, और इनका क्या है, ये दो ही लोगों के जिनके ऊपर इनका पूरा यानी इलेक्शन चल रहा था 2014 से लेकर अभी तक, या वो सरकार चल रही थी, उनको समझ में नहीं आ रहा है BJP को कि इसका हम लोग जवाब कैसे दें, क्योंकि इतना नरेंद्र मोदी और अमित शाह, अमित शाह तो छोड़ो, लेकिन नरेंद्र मोदी ने इतना झूठ बोल के रखा है इस देश में पिछले पांच साल में, और पांच साल के भी पहले, क्योंकि पांच साल के पहले वो अलग बात करते थे 2014 के पहले, और 2014 के बाद अलग बात करते। तो ये सारी चीजें जब मैंने सामने रखी तो BJP को समझ में नहीं आ रहा है कि इसको रिएक्ट कैसे करें। तो फिर इनके पास क्या है, दूसरा कोई चारा नहीं है, दूसरे कोई इनके पास कोई जवाब नहीं है, तो बस इनकी सुपारी ले ली, इनके लिए काम कर रहे हैं, इनके लिए बात कर रहे हैं।
पर, पर दो
मैं, मैं जो सवाल पूछ रहा हूं उस सवालों के जवाब है क्या? आप दीजिए, दे दो मुझे सौ, वो जवाब।
पर अमित शाह और नरेंद्र मोदी जिस तरह से आज काम कर रहे हैं उसी तरह से गुजरात में 2014 से पहले काम कर रहे थे और आपने वहां जाकर उन पर, उनको प्रेस किया था। आपने कहा था कि बहुत बढ़िया काम चल रहा है, नर्मदा का पानी यहाँ कच्छ के किसानों तक लाया।
जी जी देखिए, पहली बात तो यह है कि उस वक्त जो टाटा साहब ने कहा था उस वक्त मैं देखने के लिए गया। अगर मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर आप देखेंगे वापस यूट्यूब पर रहेगी वो, जब मैंने लास्ट गुजरात में निकलते वक्त मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस ली, उस वक्त मैंने ये कहा था कि आज भी किसी भी चीज़ में महाराष्ट्र नंबर वन पे ही है, एक नंबर पे ही है।
मेरी रैलीज में अभी की, हालांकि मैंने अभी की रैलीज में मैंने वो कहा कि जब मैं वहां पे गया तब मुझे समझ में नहीं आ रहा था, दिन भर मेरे साथ कोई एक वहां का एसपी रहता था, कलेक्टर रहता था, और वो दिन भर मेरे पीछे बात करते रहते थे, मोदी जी ने ऐसा किया, मोदी जी ने ऐसा किया, मोदी जी ने। हर, हर डिस्ट्रिक्ट में जब जाता था तो वहां के कलेक्टर एसपी आते थे, तो जो बात करते थे मुझे एक बार समझ में नहीं आया कि ये रोज इतनी बात क्यों कर रहे हैं मुझे। लेकिन मैं बोला चलो ठीक है। लेकिन उस वक्त जो मीडिया भी जिस तरह से बता रही थी, न्यूज़पेपर्स भी जिस तरह से बता रहे थे, मुझे लगा कि भाई अगर ये आदमी इस तरह से काम कर रहा है, ये जो बोल रहे हैं अगर इस तरह से होगा तो मुझे लगता है कि देश का भला होगा। लेकिन जब ये प्रधानमंत्री बने, प्रधानमंत्री बनने के बाद पता चला ये आदमी अलग है, ये दूसरा ही आदमी है। यानी जो मुझे बताया गया, जो दिखाया गया, वो एक झूठ था।
और आप उसमें फंस गए।
सब लोग फंस गए, देश फंस गया। मुझे एक बात बताइए, आपको लगता है कि मैं, मैंने कहा कि वो प्रधानमंत्री बनने चाहिए इसलिए देश ने प्रधानमंत्री करके चुना, तो मैं अभी बोल रहा हूं कि वो प्रधानमंत्री मंत्री बन के नहीं रहने चाहिए अभी। सुनते हो मेरी बात? फिर जब मैं ये कहता हूं तो लोग बोलते कि आपने कहा था कि प्रधानमंत्री बनने चाहिए, तो आपको लगता है देश ने सुन लिया। तो अभी मैं कह रहा हूं कि ये नहीं बनने चाहिए अभी,
वो नहीं बननी चाहिए तो कौन बननी चाहिए फिर?
कोई भी बने। एक, एक सौ पच्चीस करोड़, एक सौ पच्चीस करोड़ की आबादी में आपको ये प्रश्न पड़ रहा है कि इन ये नहीं तो कौन,
क्या आप चाहते राहुल? क्योंकि आपकी रैलियों का फायदा तो कांग्रेस और एनसीपी को हो रहा है।
होने दो ना। फिर मेरे भाषण आज पूरे देश में है, हर जगह से मुझे जो समझ में आ रहा है कि मेरे भाषण के क्लिप्स निकाल रहे हैं और उनकी उनकी लैंग्वेजेस में जा रहे हैं, तो मुझे लगता है कि वहां की जो पार्टियां हैं उनको भी तो फायदा होगा। अब कांग्रेस एनसीपी को क्या वो लेके बैठे हैं,
आपको लगता है राहुल गांधी अच्छे प्रधानमंत्री बन सकते हैं?
क्यों नहीं बन सकते? देखिए एक्सपेरिमेंट ही करने हैं ना देश पे। एक एक्सपेरिमेंट किया जो फेल हो गया, चलो दूसरा करते हैं।
तो आप ये खुल के क्यों नहीं कहते कि राहुल गांधी के लिए वोट दें?
मैंने उस दिन गुड़ी पाड़वा की सभा में तो यही तो कहा। देखिए मैं, मेरी सोच है ना, ये आड़ी टेढ़ी सोच नहीं है ऐसी, मैं सीधा सोचता हूं, जो कुछ बात कहनी है मैं सीधी बात कर लेता हूं। और उस दिन मैंने वही बात की कि अगर राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनते हैं तो बनने दो। ऐसा थोड़ी देश चलता है कि एक आदमी, अब ये तो उस वक्त भी चल रहा था कि नेहरू के बाद कौन, चल ही रहा है ना देश, इतने प्रधानमंत्री हुए ना, इन सारी प्रधानमंत्री जितने आए उस, उसमें तरक्की हुई ना देश की। जो कांग्रेस ने ये जो आपका व्हाट्सएप और ये सारी चीजें, ट्विटर वीटर, ये उनके जमाने में आया ना, कांग्रेस के जमाने में। अगर कांग्रेस वाले काम नहीं करते तो नरेंद्र मोदी यूज क्या करते फिर फेक न्यूज के लिए?
जब एमएनएस की स्थापना हुई थी तेरह साल पहले, तब एमएनएस ने कहा था कि हम मराठी लोगों के हकों के लिए लड़ेंगे। बाद में उत्तर भारतीयों की पिटाई भी की गई थी एमएनएस के कार्यकर्ताओं द्वारा। अब आपने, आपकी जो भूमिका है वो बदली है, तो क्या आपकी उत्तर भारतीयों के प्रति भूमिका भी बदली है?
देखिए, आप मेरी भूमिका समझ नहीं रहे हैं, या तो मुझे लगता है कि आ, आ, समझ के उसे टाल रहे हैं।
भूमिका तो बदली है ना आपकी?
मैंने कभी नहीं बदली मैंने भूमिका। मेरी भूमिका जो शुरू में थी वो ही आज है। मेरा जो कहना है कि जिस राज्य में नौकरियां होंगी उस राज्य के जो युवक होंगे उनको वो नौकरियां मिलनी चाहिए। अगर महाराष्ट्र में नौकरियां हैं तो महाराष्ट्र के मराठी युवक युवक और युवती जो है उनको नौकरियां मिलनी चाहिए। आपको याद होगा वो जो आंदोलन हुआ था उसके पहले हमारे लोगों ने जो रेलवे मंत्रालय है उनके साथ हमने बहुत बार हमें निवेदन दिए थे कि यहाँ पे अगर नौकरियां हैं रेलवे की तो यहाँ के लड़कों को मिलना चाहिए, अगर बिहार में है तो बिहार के लड़कों को मिलना चाहिए, यूपी में है तो उनके लोगों को मिलना चाहिए। और यहाँ पे जब नौकरियां थी रेलवे की तो महाराष्ट्र के किसी मराठी न्यूज़पेपर में उसका कोई इश्तिहार नहीं था, कोई एड नहीं थी, और सारी की सारी एड्स यूपी और बिहार के न्यूज़पेपर्स में थी। तो वहां से लोग लड़के यहां पे आ गए। हमारे जब लोग उनको बताने के लिए गए कि भाई यहां के लोगों को मिलना चाहिए, आप वापस चले जाइए, नौकरियां यहां, तब उन लोगों ने जो भाषा का इस्तेमाल किया वहां पे वो संघर्ष हुआ। मेरा आज भी कहना है कि हर राज्य तरक्की करे, हर राज्य में इंडस्ट्री जाए, वहां के जो लड़के युवक है यु, युवती जो है उनको वहां पे काम मिले, उनको नौकरियां मिले, उनका घर बसे। ये उस वक्त का मेरा जो कहना था, आज भी वही मैं कह रहा हूं। अगर बीच में मेरा एक हिंदी में भाषण हुआ था उसमें मैंने सारी की सारी बातें उसमें कही है। मैंने भूमिका नहीं बदली, मेरी भूमिका वही है। मैंने उस दिन कहा कि लोग मुझे पूछते कि नरेंद्र मोदी के बारे में आपकी भूमिका बदल गई, मैं बोला मेरी भूमिका नहीं बदली, आदमी बदल गया। जब आदमी बदला तो तब मेरी भूमिका बदली।
तो अब उत्तर भारत, उत्तर भारतीयों की पिटाई नहीं होगी अब।
जो सोचा था तो क्या बात ऐसी है कि सिचुएशन के ऊपर है ये बातें। अगर मराठी लोग यहां से उठकर चले जाए यूपी में नौकरियों के लिए, हा? तो वो क्या करेंगे? आरती उतारेंगे?
मैं खुद भी यूपी में काम कर चुका हूं।
नहीं, वो आप कुछ भी कर लो, बात ऐसी है ना, आज बीबीसी मराठी में है, आप मराठी है, कल पकड़ लीजिए कि कोई एक दूसरा मराठी बोलने वाला कोई यादव आके अगर बीबीसी के आपकी सीट पे आके बैठा और आपको निकाल दिया तो आप क्या करेंगे? अच्छा लगेगा आपको?
अगर वो मराठी बोल सकता है तो वो इस सीट पे बैठ सकता है।
नहीं, आपकी अगर नौकरी जाए और बाहर से कोई आके बैठे कि ठीक है मैं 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 भी मराठी बात कर लेता हूं, बुरा नहीं लगेगा आपको। हर राज्य में ऐसे ही होता है। अगर वहां के बिहार के, यूपी के, वहां के लड़कों के अगर हक किसी ने आके अगर छीन लिए तो उनको बुरा ही लगेगा ना। तो ये बात आपको समझनी चाहिए पहले, मैं क्या कह रहा हूं। मैं किसी के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन मुझे लगता है कि जो राज्य है उसके जो युवक है, युवती जो है, उनको पहला प्रेफरेंस मिलना चाहिए हर राज्य में।